अब जो नई जल नीति लेकर के आए हैं आप, ये तीसरी जल नीति होगी। ये तीसरी जल नीति क्या खास चीज़ों को एड्रेस कर रही है?
देखिए, 2002 की जो हमारी जल नीति जो इस पर अभी हम काम कर रहे हैं, आ, उसमें जो आगे की चुनौतियां हैं या आज की जो चुनौतियां हैं उसके परिप्रेक्ष्य में हमने ये महसूस किया कि हमको कुछ और सुधार लाने की ज़रूरत है ताकि हम 2025 और 2050 के भारत की आवश्यकताओं के लिए आज से तैयारी शुरू कर सकें। और उसी परिप्रेक्ष्य में हमने इस जल नीति का दस्तावेज़ तैयार किया था।
ये जो नीति है सर, इनमें क्या जैसे जल की बर्बादी कई राज्यों में हो रही है, खेती में बहुत ज़्यादा, तो जल नीति में जल प्रबंधन की दिशा में क्या क्या महत्वपूर्ण बिंदु हैं जो रखे गए?
देखिए, हमने राज्यों के साथ बातचीत करके किस तरीके से हम मैक्सिमम यूज़ जो है पानी का कर सकते हैं, वाटर एफिशिएंसी को किस तरीके से बढ़ा सकते हैं और हम उसके प्रिजर्वेशन आदि में कम्युनिटी पार्टिसिपेशन को कैसे इनवाइट कर सकते, कैसे जोड़ सकते हैं, उन सब चीज़ों को इस आ, आ, इसमें हमने दस्तावेज में सम्मिलित किया है। हमने कहा कि हम नदी को एक संपूर्णता में देखेंगे, हम उसको केवल टुकड़ों में या फ्लड के रूप में या पानी के प्रवाह के रूप में नहीं देखेंगे, बल्कि उसकी एक जीवन धारा के रूप में देखेंगे।
ये जो तमाम राज्यों में जल विवाद हो रहे हैं वो उसको दूर करने की दिशा में एक कदम होगा। और क्या जल प्रबंधन को बेहतर किया जा सकेगा बारहवीं योजना में?
देखिए, जल की उपलब्धता को बढ़ाने के लिए इसमें हमने बहुत सारे, जिसमें भूगर्भी भी है, जिसमें सरफेस वाला भी है, जब हम उसको जो राज्यों के बीच में विवाद का सबसे प्रमुख कारण है वो है उपलब्धता। हमने उस उपलब्धता को सीधे एड्रेस करने का काम किया है। यदि राज्यों का हमको सहयोग मिला, हम पॉलिसी को ठीक से इम्प्लीमेंट कर पाए, क्योंकि ये एक ब्रॉडर दस्तावेज है, एक व्यापक दस्तावेज है। अब उसके अंदर बहुत सारे जो कदम उठाने हैं, उन कदमों को लेकर के राज्यों के अपनी अपनी शंकाएं हैं, जिनको लेकर के बहुधा ये कहा जा रहा है कि राज्य विरोध में है, है? हाँ, और कभी राजनीतिक कारणों से कुछ राज्य और भी बातें इसके विषय में कह सकते हैं, लेकिन जो व्यापकता है इस दृष्टिकोण की, जल नीति 2012 की, उससे किसी राज्य का कोई कन्फ्लिक्ट नहीं है। जल नीति 2012 किसी भी प्रकार से राज्यों को जो संविधान द्वारा प्रदत्त अधिकार है उसमें कोई हस्तक्षेप नहीं करेगी, किसी राज्य के इंटरेस्ट में किसी तरीके का कोई व्यवधान नहीं डाल पैदा करेगी, बल्कि राज्यों के बीच में एक समन्वय पैदा करने की और एक सहूलियत पैदा करने की, ताकि मामले सुलझ सकें और देश आगे बढ़ सके, जल की उपलब्धता लोगों के लिए और बढ़ सके, इस दिशा में हम काम करेंगे।